हाई गाईज वेलकम बैक टो आट्टी काफ्स वर्ड और आज हम बनाना सिखेंगे अलडर टाइप बुक माप उसके लिए हमने टेप या ग्लू बिल्कुल यूज निके लेट स्टार्ट जे वीडियो उसके लिए हमने लिया है पेपर 15.5 संटीमेटर रिबन और वूर पेंट स्पेंसिल एनिडेजर वॉटर बस फाई चीज़े हम लेंगे सबसे तल आप पुलेना आपका पेपर और उसमें आप कोई भी डिजाइन बना लीजिए यहां पुल मैं फ्लावर का डिजाइन बना ली हूँ तो मैं जल्दी जल्दी से अपना फ्लावर फिनिश कर लेती हूँ आप यह कोई वी शेप बना सकते हैं यहां पर नो मैं तो फ्लावर बना रही हूँ आप कोई भी शेप बना सकते हैं अब मैंने फ्लावर्स बना लिया अब मैं स्वे वॉटर में टिप कर दियू है हमेरे ब्रश को और मैं ले रही हूँ इधर यल्लो पेंट तो मैं जल्दी से इसके मिडल में यल्लो लगा लेती हूँ तो मैं सारे फ्लावर्स में कर दूंगी कम से कम इसके दर लगते हैं ट्वेंटी सेकेंड तो यह हो गया अब मैं इस वॉटर में टिप कर लेती हूँ ताकि जो अनधर हमारा कलर है उसमें यल्लो ना लग चाए तो गैस करो हमारा अनधर कलर क्या है आपने राइड गैस किया वह है लाइट पिंग मेरा फेरीट कलर आपको चाणना है मेरा फेरीट कलर क्यों प्रिंग एंड रेड आपका कॉंसा है आप कमेंट करके बताना अब मैं ले रही हूं डार्क पिंक मेरा फेजिट कलर तो आप एकदम डार्क कलर ना यूज़ करना जैसे डार्क ब्लूस ग्रीन और दार्क ग्रीन ग्रीन फ्लावर में अच्छा नहीं लगता है का प्रीन भी यूज मत करना, ब्राउन कलर एंड ब्लाक कलर, यह सब कलर अगर आप यूज करते हो, आप लाइट ब्लू यूज कर सकते हो, पर आप डाप ब्लू मत करना, तो यहाँ पर अब मेरे ले लिया है परफल कलर, तो मैं जल्दी से ये फ्लावर को भी कंप्लीट कर लेती हूँ, अब गेस करो मैं कौन सा कलर लूँगी, मैंने कुछी देर पहले बोला था, वो डार्क, वो बी से आता है, आप में राइट गेस किया, मैं लेरी विया पर नाइड ब्लू, लाइड ब्लू यानि की स्काई ब्लू, तो मैं जल्दी से लगा लेती हूँ, लाइड ब्लू भी, अब मैंने सारे कलर पेंट कर ले है, अब लास्ट मैंने पेंट नहीं किया, क्योंकि वाइड फ्लावर भी होते है, अब हम इसमें करेंगे होल, तो आपर मैंने पेंसिल से बना एक सर्कल, और अब मैं इसे पेंसिल से होल कर दूँगे, अगर आपके घर में पंचर है, तो आप यूज कर सकते हो, मेरे पास पंचर नहीं था, और मैंने आपको एक अच् घर पे विताओ तंचर बुकमाफ बनाने खा, और उससे पहले मेरे वीडियो को लाइक, शेर और सस्क्राइब करना, और अब हम इसमें इंसर्ट करेंगे हमारा रिबिन, आप फ्रंशिप बैंड का भी रिबिन ले सकते हैं, या पर मैंने बड़े रिबिन लिया है, और आप विल भी ले सकते हैं, अगर आपके पास रिबिन नहीं था, मेरे पास रिबिन था, लेकिन मुझे वो मिल नहीं राता, इसके लिए मुने रिबिन यूज किया, अब मैं इसे रिबिन को नौर्थ कर दूँगी, तो ये नौर्थ मैंने बान दिया, तेखिए, कितना सेंपल औ संफलार मैंने नहीं बनाया पर वो फ्लार मैंने ही बनाया है, और फूर येर्स के बच्चे लोग भी आराम से बना सकते हैं, तो अगर आपको ये विडियो चाहिए, तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दो, लाइक कर दो, और शियर कर दो, देखिए कि इतने अच्छे हमारे मार्क्स बन गए, अब इसे करते हैं ट्राइ, जहाँ पर लिया मैंने एक बुक और इसमें मैं रख दूँगी अपने बुक मार्क, ये मैंने चैप्टर रीड किया था, तो मैं इसे बुक मार्क रख के इसको बन कर दूँगी, और फिर मैं कभी ने भूलूँगी, मैं कॉन स लेसन में थी, तो देखें किते सुन्दर हमारे बन गए, बाई